नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, बच्चों आज हम दो चीज़ों पर बात करेंगे। पहली चीज़ तो ये कि जो आप कट ऑफ के बारे में बार बार पूछ रहे थे, मैंने आपको क्या शेयर किया था, गूगल फॉर्म शेयर किया था, है ना। और गूगल फॉर्म शेयर किया था, उसमें मैंने आपसे ये बोला था कि आप गूगल फॉर्म भर दीजिए, है ना, क्योंकि गूगल फॉर्म से ही मैं आपको कट ऑफ के बारे में बता पाऊंगा। ऐसे मैं हवा में बात नहीं करूंगा Telegram पोल के पोल के बेसिस पर, ठीक है। तो जो गूगल फॉर्म आपने भरा है उसमें मुझे लगभग सात सौ पचास जो है रिस्पॉन्स मिले हैं। सात सौ पचास लोगों ने इस गूगल फॉर्म को भरा है। हालांकि ये सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि अगर अठारह सौ पचास आपकी वैकेंसी है तो उसके लिए इतना सा जो है ये सफिशिएंट नहीं है, इतना सा डाटा। और लगभग पचास हज़ार लोगों ने एक फॉर्म भरे थे एग्जाम के लिए, तो उस हिसाब से ये सात सौ पचास रिस्पॉन्स सफिशिएंट नहीं है। फिर भी मैंने सात सौ पचास डाटा को मल्टीप्लाई कर लिया है तीन गुना, और उसके हिसाब से मैंने कोशिश की निकालने की। तो जो मैं यहाँ पर जो यहाँ पर कट ऑफ जो बताने वाला हूँ उसमें मेरा कोई रोल नहीं है या मैंने अपने मन से कुछ किया है, वो कुछ भी नहीं किया है। जो आपने अपने नंबर मेरे साथ शेयर किए इस गूगल फॉर्म में कैटेगरी वाइज, चाहे उसमें जनरल का भरा हो, आपने ओ बी सी का भरा हो, E W S, S T, S C और फीमेल में भी सेम चीज़, फीमेल में भी, उन सबको मैंने एनालाइज किया। इन सात सौ पचास जितने बच्चों ने यहाँ पर फिल फिल किए थे अपने डाटा, ठीक, बस उनको मैंने कैटेगरी वाइज सबको एनालाइज किया है। बाकी मैंने अपनी तरफ से यहाँ कुछ भी चीज़ ऐड नहीं की है। अगर ये कट ऑफ एग्जैक्ट सही बैठता है तब भी ये कट ऑफ का क्रेडिट आपको जाएगा, और गलत बैठता है तब भी इसका क्रेडिट आपको जाएगा। मैं इसका ना तो क्रेडिट लेना चाहता हूँ, ना ही मैं कट ऑफ के फेवर में कभी रहा हूँ, ठीक है। सिर्फ मैं कट ऑफ क्यों बता रहा हूँ इसका, क्योंकि मेरे पास नंबर ऑफ मैसेज इतने हैं कि सर आप कट ऑफ पर बात क्यों नहीं कर रहे, आप कट ऑफ बताइए क्या जाएगा क्या नहीं जाएगा। मार्केट में कई लोगों ने कट ऑफ बता भी दिया है, मैं कट ऑफ के फेवर में कभी नहीं हूँ। पहली और आखिरी बार कट ऑफ बता रहा हूँ, ठीक है। अब कभी कोई भी एग्जाम होगी तो मैं कभी कट ऑफ नहीं बताऊंगा। क्यों? क्योंकि कट ऑफ बताने का कोई भी मतलब नहीं निकलता है, सिंपली टाइम वेस्टिंग वाली बात है। अगर मैं यहाँ खड़ा होकर अगर इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मैं मेरा टाइम खराब कर रहा हूँ, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आप अपना टाइम खराब कर रहे हो, क्योंकि इस कट ऑफ का कोई लेना देना नहीं है आपके सिलेक्शन से, ठीक है। कट ऑफ से आपका नुकसान ही होगा। क्या नुकसान होगा? अगर मान लो कोई बच्चा है जिसके एक सौ बीस नंबर है या एक सौ अठारह नंबर है, कट ऑफ में हम बता देते हैं कि हाँ एक सौ अठारह कट ऑफ जाएगा, बच्चा सोचेगा कि मेरा सिलेक्शन हो रहा है। अभी नॉर्मलाइजेशन बाकी है, नॉर्मलाइजेशन में कुछ भी हो सकता है, तो कट ऑफ का सेंस तो यहीं पर खत्म हो जाता है जब नॉर्मलाइजेशन की बात आ जाती है। इन केस मान लो उसका हो जाता है तो अच्छी बात, कट ऑफ बैठ जाएगा, हाँ सर आपने बताया था वही कट ऑफ गया। अगर मान लो नहीं होता है तो बच्चा अभी फिलहाल में जो आगे वाली एग्जाम है, A T M B T M या जो भी एग्जाम है, उसकी तैयारी नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि उसको लगेगा भाई मैं कट ऑफ के अंदर आ रहा हूँ तो मेरा सिलेक्शन हो रहा है, उसका ना तो पढ़ाई में मन लगेगा ना ही वो पढ़ाई करेगा। तो सिंपली वेस्टिंग ऑफ टाइम वाली बात है, ये टाइम वेस्ट करने वाली बात है। और कट ऑफ अगर बताने से सिलेक्शन होता ना तो कोई भी कट ऑफ बता देता, कट ऑफ बनाने से सिलेक्शन नहीं होगा, पेपर हो गया, जब रिजल्ट आएगा तभी सारी चीज़ें होने वाली है। फिर भी पहली बार और आखिरी बार मैं कट ऑफ बता रहा हूँ, बट अदरवाइज मैं कट ऑफ के फेवर में नहीं रहता। मैं यूट्यूब पे कोई भी फालतू वीडियो बनाने नहीं आता हूँ, कोई भी फालतू वीडियो बताने नहीं आता हूँ।
सिर्फ मेरा काम है पढ़ाना और सिर्फ पढ़ाता हूँ, और उसके बारे में भी बात करूंगा कि आज इस कट ऑफ के साथ साथ मैं आपको एक चीज़ और दो चीज़ आपको बताने वाला हूं जो आपकी पढ़ाई से रिलेटेड है, आपकी आने वाली एग्जाम से रिलेटेड है, ठीक है। तो ध्यान से सुनिएगा। तो पहले कट ऑफ पे बात कर लेते हैं, क्या है ये कट ऑफ। अभी मैं बता रहा हूँ, इस कट ऑफ में मेरा कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ जो भी कट ऑफ है वो आपने जो डाटा दिया उसके हिसाब से मैंने उसको क्लासीफाई करके यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए समझिए, ये है आपका कट ऑफ सारा, ठीक है। थोड़ी सी विजिबिलिटी मैं बढ़ा देता हूँ आपकी ताकि आपको सारा सी से दिखे, ठीक है। ये आपका कट ऑफ है। ये जो कट ऑफ है आर ई ओ का, R R H U का दो हज़ार तेईस, analysis based on your feedback. स्पष्ट मैंने लिखा हुआ है कि ये जो रहेगा ये आपका जो दिया हुआ फीडबैक है गूगल फॉर्म में, उस बेसिस पर ये डाटा है सारा का सारा, ठीक है। मेरा इसमें कोई भी मैंने अलग से कोई चीज़ ऐड नहीं की, अपने मन से कुछ बातें नहीं की है, ना ही मैंने Telegram पोल को यहाँ पर लिया है। Telegram पोल कभी भी सही नहीं माना जाएगा क्योंकि कोई कुछ भी जो एग्जाम नहीं दिया वो भी बच्चा वहाँ पर टिक कर देता है, ठीक है। कैटेगरी वाइज मैंने यहाँ पर क्लासीफाई किया है। एक्सपेक्टेड कट ऑफ ये हो सकता है सात सौ पचास रिस्पॉन्स के बेसिस पर मैं ये बता रहा हूँ। हालांकि मैं एक्सपेक्ट करता कि अगर दो हज़ार बच्चे इसको भर पाते गूगल फॉर्म को तो शायद कुछ ज़्यादा एग्जैक्ट हम पहुँच पाते, लेकिन ठीक है, इतने में भी लगभग जो बाकी लोगों ने भी जो कट ऑफ बताया वो लगभग इसी के आसपास है। जनरल अगर ओपन कैटेगरी की बात करें तो लगभग दो सौ चालीस सीटें हैं ओपन कैटेगरी की, और शायद महिलाओं की जो सीटें हैं वो एक सौ बीस के आसपास है जनरल में, ठीक है, यही सीटें हैं। तो दो सौ चालीस सीटें अब इस जनरल ओपन में सभी लोग आएंगे, S T, S C, O B C, female, male सब, और जनरल के बच्चे भी रहेंगे। तो इसका कट ऑफ जो है, मैंने जो डाटा निकाला है उसके अकॉर्डिंग एक सौ पच्चीस से एक सौ सत्ताईस जा सकता है। अब इसमें एक चीज़ और क्या हो सकती है, आप इसमें प्लस माइनस थ्री ले सकते हो, प्लस माइनस थ्री मतलब कट ऑफ एक सौ तीस भी हो सकता है और कट ऑफ एक सौ बाईस भी हो सकता है, ठीक। रेंज ये है एक सौ पच्चीस एक सौ सत्ताईस रह सकता है, प्लस माइनस थ्री रह सकते हो कि एक सौ तीस भी हो सकता है और एक सौ बाईस भी हो सकता है, ठीक है। जनरल फीमेल की बात करें तो फीमेल का कट ऑफ एक सौ अठारह से एक सौ बाईस, प्लस माइनस यहाँ पे भी तीन रखना, तीन प्लस माइनस मान के चलना, जो भी मैं कट ऑफ बता रहा हूँ इसमें प्लस माइनस थ्री हो सकता है, ठीक है, प्लस माइनस थ्री हो सकता है। अगर एक सौ सत्ताईस एक सौ पच्चीस बता रहा हूँ तो वो एक सौ तीस भी हो सकता है, एक सौ बाईस भी जा सकता है कट ऑफ। जनरल फीमेल में बात करें तो प्लस माइनस तीन आपको लेके चलना है, एक सौ अठारह से एक सौ बाईस कट ऑफ जा सकता है। ई डब्ल्यू एस ओपन की बात करें तो एक सौ तेईस एक सौ पच्चीस प्लस माइनस थ्री रह सकते हो ओपन में, लगभग इससे थोड़ा सा ही कम जाएगा, एक सौ पच्चीस एक सौ सत्ताईस थोड़ा बस एक दो नंबर कम रहेगा। फीमेल की बात करें तो इससे एक दो नंबर कम रहेगा, तो एक सौ अठारह से एक सौ बीस समथिंग प्लस माइनस थ्री यहाँ हो सकता है। ओ बी सी ओपन की बात करें तो ये भी लगभग ई डब्ल्यू एस के आसपास ही रहेगा, एक सौ उन्नीस से एक सौ बाईस प्लस माइनस थ्री यहाँ पर भी कर लेना। ओ बी सी फीमेल में एक सौ पंद्रह से एक सौ अठारह प्लस माइनस थ्री यहाँ पे भी रख सकते हो आप। माइनस तो कम ही होगा, माइनस तो जाएगा नहीं, प्लस ही थ्री रखना इसमें तो, है ना, शायद ही माइनस हो, प्लस थ्री रख सकते हो, माइनस शायद ही हो, एक सौ पंद्रह से नीचे तो जाएगा नहीं शायद। एस सी ओपन की बात करें तो यहाँ पे प्लस माइनस थ्री रख सकते हो, एक सौ दस से एक सौ पंद्रह कट ऑफ जा सकता है। एस सी फीमेल की बात करो तो यहाँ पे प्लस माइनस थ्री रख लेना, एक सौ आठ से एक सौ दस। एस टी फीमेल की बात करो तो एक सौ पाँच से एक सौ दस हो सकता है, प्लस माइनस थ्री। और एस टी फीमेल की बात करो तो हंड्रेड के नीचे भी हो सकता है, ठीक है, प्लस माइनस थ्री मतलब सत्तानवे से लेके एक सौ सेवन तक की बात कर रहा हूँ मैं, प्लस माइनस थ्री का मतलब ये है।
और ये जो भी कट ऑफ है ना बच्चा, इसमें मेरा कोई फेर बदल नहीं है, ना ही मैंने कुछ इसमें अपने हिसाब से सेट किया है। जो डाटा आपने मुझे गूगल फॉर्म पर शेयर किया था, अपने नंबर शेयर किए थे category wise, male female wise, E W wise, सब कुछ उसी के बेसिस पे ये निकाला हुआ है। अपने मन से यहाँ पर कुछ भी मैंने बात नहीं की है। अगर ये कट ऑफ सही बैठता है तो इसका क्रेडिट आप ही लोगों को जाएगा, और गलत बैठता है तब भी आप ही लोगों को जाएगा, ठीक है। क्योंकि मैं तो कट ऑफ पे फेवर में ना पहले था ना हूँ और आगे कभी रहूँगा। आगे तो मैं कभी वीडियो भी नहीं बनाऊंगा कट ऑफ के ऊपर, ठीक है। कोई लेना देना नहीं कट ऑफ का इस चीज इन चीज़ों से। दूसरी बात, ये तो आपको कट ऑफ हो गई। यहाँ से स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। मैं हट जाता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक। आपको अगर कहीं शेयर करना हो तो रख सकते हैं। जैसे ई डब्ल्यू एस में सीटें मुझे नहीं पता कितनी है, शायद वन एटी एट के आसपास सीटें होंगी इसमें, है ना। और ओ बी सी की बात करो तो दो सौ चालीस इसमें थी, फीमेल में एक सौ बीस सीटें थी। कुछ एस सी ओपन में शायद एक सौ अठहत्तर कुछ ऐसी सीटें, सीटें एग्जैक्ट नहीं पता, मैंने सीटें देख के ही बनाया सारा, याद रखना। ये जो पूरा बनाया ना, ये सीटों को देख के ही बनाया मैंने, ऐसा नहीं है कि ये दो अठारह सौ पचास है तो उसी के हिसाब से बना दिया, नहीं। सबकी मैंने अलग अलग सीटें देखी कि दो सौ चालीस जो है जनरल की ओपन है, फीमेल की इतनी है, उसी के हिसाब से कट ऑफ निकाला है मैंने ये, ठीक है। तो आप इसका चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो इसका, है ना, स्क्रीनशॉट ले लेना। अब बात करते हैं बच्चा कुछ और, क्या बात करते हैं और मैं समझिए, और मैं हम बात करते हैं कि आगे मैं आ, क्या और क्लासेस लेने वाला हूँ, चीज़ें समझना। जो ए एफ ओ वाले बच्चे हैं, है ना, जो दो हज़ार चौबीस के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो उसकी क्लास अपनी शुरू होने वाली है, है ना, उसकी क्लासेस। अब इसकी क्लासेस हम शुरू करेंगे एलाइड सब्जेक्ट से, क्यों? क्योंकि जनरल एग्रीकल्चर और एग्रोनॉमी, सोइल साइंस वगैरह सब कुछ हमने पढ़ा दिया है ए आर ई ओ की क्लास में, दोबारा भी पढ़ाएंगे, लेकिन पहले हम शुरू करेंगे क्या, जैसे मान लो फॉरेस्ट्री है, है ना, फॉरेस्ट्री है, इंजीनियरिंग है, है ना, आपका एनिमल हस्बेंड्री है, पोल्ट्री है, पोल्ट्री है, नाबार्ड नाम से एन एम, है ना, नाबार्ड नाम से, ये सब्जेक्ट हम पहले लेने वाले हैं। फिशरी है, फिशरी, तो इन सब्जेक्ट को मैं पहले कवर करने वाला हूं ताकि ये सब्जेक्ट आपके पहले कवर हो जाए। और ये अच्छे खासे सब्जेक्ट भी है, आजकल इनका वेटेज भी ज़्यादा हो गया। आजकल ए एफ ओ वाले एग्जाम में भी fishery, forestry, engineering, animal husbandry, poultry और फॉरेस्ट्री, इनसे क्वेश्चन अच्छे खासे बनते हैं, तो ये पहले करेंगे। बाकी सब तो आपने पढ़ ही लिया है, एंटोमोलॉजी है आपका, जो है एक्सटेंशन, एक हॉर्टिकल्चर, सोइल साइंस वगैरह सब हो गया है, तो पहले इनको कंप्लीट करेंगे, बाद में फिर इन सब्जेक्ट को दोबारा से भी पढ़ेंगे, लेकिन पहले ये कवर करेंगे, ठीक है। दूसरा, ये क्लासेस कब से होगी ये बता दूं, आ, मैंने पच्चीस का बोला था तो एक आध दिन छोड़ सकते हैं, लगभग या तो सत्ताईस से शुरू करूं या अट्ठाईस से शुरू करूं, ठीक। क्यों? क्योंकि अभी दो दिन मैं आत्मा पे बात करूंगा, तो सत्ताईस अट्ठाईस जुलाई को ये क्लासेस कंफर्म शुरू हो जाएगी, ठीक है। दो दिन और डिले कर रहा हूँ बच्चा, ऐसा नहीं क्लास नहीं होगी, दो दिन डिले कर रहा हूँ, क्यों? क्योंकि एक अगस्त को आत्मा की एग्जाम है, तो इसमें मुझे दो मैराथन करवानी है, तो दो मैराथन करवाने के लिए मुझे दो दिन तैयारी करनी पड़ेगी मैराथन के लिए, है ना, कंटेंट ढूंढना पड़ेगा, नोट्स बनाने पड़ेंगे, सारी चीज़ें, ठीक। दूसरी बात, ए जी टी ए की बात करें, U P A G T A की, इन बच्चों का कंप्लीट हिंदी मीडियम की क्लास हिंदी मीडियम की क्लास है ना, ये भी शुरू होगी सत्ताईस अट्ठाईस तारीख से, सत्ताईस या अट्ठाईस जुलाई से साथ में रहेगी, एफ ओ के साथ साथ चलेगी। ये कंप्लीट हिंदी मीडियम में रहेगी, ये कंप्लीट हिंदी मीडियम में रहेगी। ये क्लासेस बाइलिंगुअल रहेगी जैसे आर ई ओ पढ़ाया है, ठीक। और दो क्लासेस आपकी क्या रहेगी A T M B T M के लिए मैराथन वाली, ये छब्बीस सत्ताईस में रहेगी। इसीलिए मैं थोड़ा सा डिले कर रहा हूँ, एफ ओ वाले बच्चे परेशान मत होना कि सर आप बार बार डिले कर रहे हो, दो दिन और छोड़ो, सत्ताईस अट्ठाईस से कंफर्म शुरू हो जाएगी, ठीक है। कंफर्म कंफर्म कर देता हूँ इसको। अब जो भी इनमें से कोई सा भी सब्जेक्ट मैं लूँगा, फॉरेस्ट्री, फिशरी, एनिमल हस्बेंड्री, जो भी इनमें से एक आध सब्जेक्ट हम शुरू करेंगे, ठीक। वो भी सारा डिटेल में पढ़ेंगे, कोशिश करेंगे एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़ने की भी, है ना। और जो Agriculture वाला पार्ट है, एग्रोनॉमी, सोइल साइंस वगैरह, उसको भी दोबारा पढ़ेंगे, ऐसा नहीं कि उनको नहीं पढ़ेंगे, पर ये कर लेते हैं क्योंकि उसका कंटेंट तो ऑलरेडी बहुत सारा पढ़ा है आर यू की क्लास में, वहाँ से आप पढ़ सकते हो। इसका कुछ भी नहीं है, इसका हम शुरू करेंगे। और दो क्लास आपकी मैराथन होगी, किसकी, ए टी एम और बी टी एम की, ए टी एम और बी टी एम की ये होगी। और सारी क्लासेस बच्चा कहाँ पे होगी, यूट्यूब पे होगी। और ये totally क्या है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, है ना, कोई पैसा नहीं लगेगा आपका, कोई पैसा देना भी नहीं है। ऐप पर कोर्सेस हैं पर मत खरीदना, है ना। नहीं तो हुआ क्या था कि अभी एक जुलाई को एक बच्चे ने कोर्स कर लिया था एक सौ निन्यानवे वाला, और उसका जब सिलेक्शन नहीं हुआ तो फिर वो बोलेगा सर आपका पढ़ाई वो कुछ आया नहीं है, फलाना ये कमेंट वो कमेंट, और ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है बच्चा। तो ये कट ऑफ भी बता दिया, आने वाली क्लासेस के बारे में इंफॉर्मेशन दे दी। फिलहाल हम यही इसी पे काम करेंगे, इसके अलावा और कोई क्लास नहीं होगी। एक ए जी टी ए की होगी और एक ए एफ ओ की होगी, दो आत्मा की क्लास होगी, A T M B T M की क्लासेस होगी। अंततः मैं आपसे बोलना चाहूँगा कि सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से मेरा धन्यवाद। इतना सारा प्यार आपने मुझे दिया पिछले दो तीन महीनों में, जब से मैंने आर ई ओ की एग्ज़ाम के लिए जो सीरीज़ शुरू की है, तो बिल्कुल निस्वार्थ, बिना किसी प्रमोशन के, बिना किसी फालतू बातों के, उससे आप लोगों ने मुझे बहुत प्यार दिया। और कल का जो लेक्चर मैंने ऐड किया था उसमें मैंने थोड़ा सा, हो सकता है मैं इमोशनल हो गया हूँ, आप लोगों ने उसमें काफ़ी सारे कमेंट मुझे किए, काफ़ी अच्छा लगा मुझे, आप तरफ आपकी तरफ से काफ़ी पॉजिटिव रिस्पॉन्स रहा और मैं आगे भी इसी तरीके से काम करता रहूँगा अपनी तरफ से। अभी फ़िलहाल ए एफ ओ की क्लासेस में पूरी तरीके से जैसे मैंने आर ई ओ पढ़ाया है वैसा ए एफ ओ भी पढ़ाऊँगा। जो बच्चे ए एफ ओ की तैयारी कर रहे हैं वो साथ में जुड़ सकते हैं, मेरे साथ साथ जो है अपनी तैयारी कर सकते हैं। क्लियर है? इस ए एफ ओ क्लासेस में जो कंटेंट है हमारा, जो नोट्स है, उसको हम रिवाइज करेंगे, है ना, इंप्रूवमेंट करेंगे नोट्स के अंदर ताकि दिक्कत ना आए, ठीक। दूसरी चीज़, ये यू पी टी ए वाले इनको हिंदी नोट्स दिया जाएगा, सारा Telegram पे देंगे। तीसरी चीज़ कि जब ए ओ की क्लास है तो ए एफ ओ की क्लास शुरू करने के एक महीने बाद आपको ए एफ ओ के टेस्ट भी देना शुरू कर देंगे, टेस्ट भी हम दोबारा से बनाएंगे। सारी चीज़ में नए तरीके से, नए नोट्स, नई चीज़, सब कुछ नए तरीके से तैयारी करेंगे। कुछ भी दोबारा से कुछ भी वैसी चीज़ें नहीं करेंगे जो आगे जाके आपको दिक्कत दे और मुझे भी दिक्कत दे। सब कुछ नया है तो सब कुछ नए तरीके से होगा। क्लियर है? तो आपके इस प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इन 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 कट ऑफ के अंदर जो भी बच्चे आते हैं वो सिलेक्ट होते हैं, तो ये इनके सिलेक्शन का क्रेडिट बच्चा उन्हीं को जाएगा। बच्चों की ही मेहनत है, बच्चे ही मेहनत करते हैं और क्रेडिट भी उन्हीं को जाता है। ठीक है। अब मैं यह नहीं बोल सकता कि आप मुझे क्रेडिट दीजिए या मेरा कोई रोल है, वो आपके ऊपर है बच्चा, आपकी मेहनत, आपने सिलेक्शन लिया जैसे भी लिया, जब भी आपका रिजल्ट आए, जब भी आपका सिलेक्शन हो, बस एक इन्फॉर्म करके आप मुझे बता सकते हैं कि हाँ सर मेरा सिलेक्शन हो गया है। बाकी आपकी मर्जी के बिना या आपके कहे बिना मैं यहाँ पर ना तो कोई आपकी फ़ोटो लगाऊंगा, ना ही मैं कुछ बोलूँगा कि ये मेरा बच्चा है इसका मेरा सिलेक्शन हुआ, कभी नहीं बोलूँगा। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि हाँ हमारा सिलेक्शन हुआ और सर का कोई थोड़ा बहुत भी रोल है तो आप खुद मुझे फ़ोन करके बता सकते हैं कि हाँ सर मेरा हुआ है, और आप चाहो तो मेरी फ़ोटोज़ आपके जो है कोचिंग सेंटर पे या आप अपने लिए यूज़ कर सकते हैं, लगा सकते हैं, क्योंकि आप आपकी मेहनत के साथ साथ हमारी मेहनत के साथ साथ आपकी मेहनत भी रही है। तो मैं कभी भी क्रेडिट नहीं लूँगा आपके सिलेक्शन का, आपके सिलेक्शन का क्रेडिट आपको जाता है, क्योंकि अगर मेरे मेरी वजह से या मेरे मेरे साथ एक हज़ार बच्चे पढ़े और अगर सिलेक्ट दो सौ बच्चे हुए तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी उन आठ सौ बच्चों के साथ भी है और दो सौ बच्चों के साथ है। तो जो बच्चे दो सौ सिलेक्ट हुए हैं उनमें अगर मेरा कोई रोल नहीं रहेगा तो जो आठ सौ बच्चे हैं उनमें भी कोई नहीं रहेगा। अगर मैं दो सौ बच्चों का क्रेडिट लेता हूँ तो आठ सौ बच्चों का भी क्रेडिट मुझे लेना पड़ेगा जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ। इसलिए जो बच्चा सिलेक्ट हुआ है खुद की मेहनत है, मेरा काम है यहाँ से पढ़ाना, बच्चों को गाइड करना, जितना हो सकता है मैंने पढ़ाया है। अब बच्चे की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि सर को बताना या नहीं बताना या सर को अपनी इन्फॉर्मेशन देना या नहीं देना। ठीक है बच्चा, ये डाटा के लिए, ये, ये कट ऑफ के लिए जो भी मैंने इन्फॉर्मेशन आपसे ली थी वो कॉन्फिडेंशियल है, मेरे पास ही रहेगी, उसका किसी प्रकार से कोई दुरुपयोग नहीं होगा। तो ये मेरी तरफ से जो जानकारी थी। अब आज के बाद ना मैं कोई किसी कट ऑफ पर वीडियो बनाऊंगा, ना ही आप मुझे पूछना, मैं कट ऑफ पर कभी बात नहीं करता हूं। बस पहली बार बात की और आखिरी बार बात की, आज के बाद कभी कट ऑफ पर बात नहीं करूंगा। मेरा काम सिर्फ पढ़ाना है और पढ़ा पढ़ाई से रिलेटेड जो भी चीज़ें होगी वो मैं करूँगा। ठीक है बच्चा, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एफ ओ के, एफ ओ के पहले अपन आत्मा के लेक्चर में मिलेंगे A T M B T M वाले में। ठीक है बच्चा, धन्यवाद। आप सभी का बहुत बहुत प्यार मुझे मिला है, उसके लिए तहे दिल से आपका आभार। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।